धूल मिट्टी सन का डैमेज, इन सब से तो हम सभी परेशान हैं। हम अपनी स्किन की केयर नहीं करते तो स्किन हमारी ब्लैक हो जाती है, एक्नी आ जाती है, पिगमेंटेशन हो जाती है। नाइट क्रीम तो सभी लगाते हैं, लेकिन आज मैं आपको डे क्रीम बताऊंगी जिसकी वजह से सूरज की शुआओं से आप बच सकते हैं, सन टैन नहीं होगा। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दे, कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। और दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलें जी स्टार्ट करते हैं क्रीम बनाना। क्रीम बनाने के लिए दोस्तों हमें एक कटोरी चाहिए जो कि बिल्कुल साफ सुथरी होनी चाहिए, क्योंकि इस क्रीम को हमने एक हफ्ते तक स्टोर करना है। आपने लेनी है सेवन हर्बल क्रीम। ये उपटन क्रीम है, हमारे चेहरे के दाग धब्बों को मिटाती है। इसमें बहुत सी जड़ी बूटियों का इस्तेमाल किया गया है और ये डे में आप लगा सकते हैं, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। इसमें कोई भी हम हार्मफुल ऐसी चीज़ ऐड नहीं करेंगे, मरकरी या कोई भी ऐसी क्रीम जो कि डे में लगाने से सूरज की शुआओं से हमारे फेस पर नुकसान हो। तो दोस्तों ग्लिसरीन आपने लेनी है और कितनी ऐड करनी है इसकी क्वांटिटी प्लीज़ आप देख लीजिएगा। सिर्फ और सिर्फ तीन से चार ड्रॉप बस। आपने गौर से देखा है, इतनी ही क्वांटिटी आपने ऐड करनी है। ये नहीं कि आधा चम्मच या एक चम्मच आप ऐड करें, ठीक है, वरना क्रीम बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगी। तो फिर इसमें हमने ऐड करनी है हल्दी। ये भी आप देख सकते हैं सिर्फ चुटकी सी ऐड की, क्योंकि गर्मियों में हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा ऑयल छोड़ती है, तो इसकी वजह से हमने इसमें ऐड की ताकि ये ऑयल को कंट्रोल करे और एक्नी को ख़त्म करे और हमारी स्किन को वाइट करे। और फिर दोस्तों हमें चाहिए है वाइटनिंग कैप्सूल। ये दो कैप्सूल आपने ऐड इसमें कर देने हैं। इंडिया में ये कैप्सूल नहीं मिलते तो कोई बात नहीं, वो इस क्रीम में टेलकॉम पाउडर ऐड कर ले, कोई भी टेलकॉम पाउडर इसमें एक चम्मच के बराबर ऐड कर दे, ठीक है, वो भी वाइटनिंग का ही काम करेगा। दोस्तों अब इसमें मैं एक इम्पोर्टेंट चीज़ ऐड करने वाली हूँ, संदलवुड पाउडर। ये उपटन में यूज़ किया जाता है दुल्हन को गोरा चिट्टा करने के लिए और बहुत सी क्रीम्स में ये ऐड होता है। तो आपने ये इसमें एक चम्मच के बराबर ऐड कर देना है। स्किन पर दाग धब्बे हैं, झुर्रियाँ हैं, काली स्याह स्किन है तो वो गोरा करेगी, ठीक है, और स्किन को दोबारा से रिपेयर करेगी, पहले जैसी स्किन हमारी हो जाएगी जो धूप की वजह से ख़राब हो चुकी है। तो आपने इस क्रीम में ये ऐड लाजमी करना है। दोस्तों मिक्स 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 करना है क्रीम को बहुत अच्छे से, ताकि जितनी भी चीज़ें हमने ऐड की हैं क्रीम में मिक्स हो जाए और हमें अच्छे रिजल्ट दें। कोई भी डब्बी आपके पास खाली अवेलेबल हो, साफ़ सुथरी सी, उसमें आपने स्टोर करके इस क्रीम को रख देना है और सारा दिन इस क्रीम को अपने फेस पर लगाते रहना है, ठीक है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अच्छे से अपने फेस को आपने वॉश कर लेना है। उसके बाद जिस तरह मैं अप्लाई कर रही हूँ इसी तरह डॉट डॉट लगाकर पूरे फेस पर आपने अप्लाई करना है। दोस्तों फिर स्किन पर रगड़ना बिल्कुल भी नहीं है, यही तरीका है असल तरीका जो मैं आपको बता रही हूँ ना, क्रीम को हम रगड़ते हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं, रगड़ना नहीं चाहिए, स्किन डैमेज होती है। स्किन में क्रीम को हमने जस्ट करना है ताकि हमें बहुत अच्छे रिजल्ट मिले। दोस्तों इस क्रीम को एक हफ्ते के लिए आपने बनाना है, उसके बाद दोबारा एक हफ्ते के लिए फ्रेश क्रीम बनाइएगा, रिजल्ट हमें फिर बहुत अच्छे मिलते हैं। ठीक है, सुबह आपने इस क्रीम को अप्लाई किया अपने फेस पर, चार पाँच घंटे बाद दोबारा अपने फेस को आपने वॉश करना है और फिर दोबारा आपने इसी क्रीम को अप्लाई करना है, यानी कि दिन में तीन से चार दफ़ा इस क्रीम को अप्लाई करें। दो से तीन दिन में दोस्तों आपको रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। और दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा किस किस सिटी से मेरी ये वीडियो देखी जा रही है और कल किस टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं ये भी ज़रूर बताइएगा।